नमस्कार दोस्तों आज मैं आपके सामने फिर से एक पर अंजीर की रेसिपी लिखे आई हूँ एंजीर का दूद्ध इसके लिए मुझे चार अंजीर थोड़े से बादान थोड़े से काजू के आप सकता होगी और स्वादानुसाद चीली और दो गलास दूद्ध दो जनों के लिए दो वैक्तियों के लिए और सबसे पहले मैं सबको इस जार में डालूगी पीशने के लिए फिर से आप ठंडा गरब दोनों तरह से सर्व कर सकते हैं यह अंजीर का मिलक शेक गरम भी अच्छा लगता है और ठंडा भी मैंने सारे और अंजीर को इस जार में डाल लिया है आप देख सकते हैं और थोड़ी सी चीनी मैंने इसमें एड की है अब मैं इस मिश्रण को पीस लूगे मैंने अंजीर बादाम और काजु को चीनी डाल करके अच्छे से पेस्ट बना लिया है यह आप देख सकते हैं कितना पतला पेस्ट है यह देखे अब मैं आगे की प्रक्रिया दिखाऊंगे आपको मैंने गया सोन की एक पैन चड़ा रहे अब इस पैन में मैं दो ग्लास दूद एड करूंगी कि दूद में अच्छे से उबालाना शुरू हो गया है अब इसमें हमने जो पेस्ट त्यार किया है अंजीर का जूर बदाम का और चीनी का वो इसमें हम डालेंगे अब हम इसमें अंजीर का जो हमने पेस्ट पीसा था वो इसमें मिला देंगे अच्छे तरह से अब उस देर इसको पकाएंगे अच्छे हाँ तो अच्छे तरह से चलाते रहें धीरे धीरे जब तक इसको हम देखेंगे कि दूद में उबालाना शुरू हो गया है और ये हमारा मिल्ट शेक त्यार है दोस्तों ये मेरा अंजीर का गरमा गरम मिल्ट शेक त्यार है इसे आप ठंडा भी पी सकते हैं और गरम भी पीएंगे अच्छे अच्छे प्यार है झाल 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 झाल